मैं भी सरकार में बैठा हूं, बांग्लादेश का नेपाल का रुपया नहीं गिरता, इतनी तेज से इंडिया का रुपया गिर रहा है, वो बयान ही नहीं आ रहा आजकल, दिखाई नहीं रहे लोग। संसद को खाली कर दो, खाली हम, हम ही सवाल करेंगे, हम ही जवाब करेंगे, सब ओके की रिपोर्ट है। ओके को मैं बिलोंग कर रहा हूं, आप भी कर रहे हैं। क्या आप, क्या आपके घर में सिलेंडर 600-700 का आ रहा है?
सारे एक ही नाव पे सवार है। हमारे घर में तो पाइप लाइन लगी हुई है गैस की, तो पता नहीं, लेकिन वो भी बढ़ ही रही है।
तो है? है? नहीं, वो अब पेट्रोल आपको 60 रुपए लीटर मिल रहा है।
अच्छा, दाल वाल कुछ सस्ती हुई है?
हैं?
दाल सब्जी।
ये तो सर, ये भी पाइपलाइन ही लगी होगी आपके घर, अगर कहूंगा तो क्या करा जा सकता है।
सोशल मीडिया पर यह वीडियो वायरल हो रहा है। सोचिए, एक आम आदमी जिसके हाथ में चाय है और एक दूसरी तरफ इस देश के मनुवादी, जातिवादी, ब्राह्मणवादी और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस माने तो कंगारू कोर्ट का ये पत्रकार है जिसके हाथ में माइक है लेकिन दिमाग में गोबर भरा हुआ है। ये आम आदमी उसको कह रहा है कि आपको महंगाई नहीं दिखती है, गैस इतना महंगा है। ये आदमी पत्रकार कहता है कि मेरे घर में तो पाइपलाइन लगा हुआ है। वो आदमी आगे कहता है कि लगता है कि आपके घर में दाल चावल का भी पाइपलाइन लगा हुआ होगा। नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak. मैंने टीवी में नौकरी की है, मैं जानता हूं कि इनके घर में क्या-क्या पाइपलाइन लगा हुआ है। इनके घर में पैसे का पाइपलाइन लगा हुआ है, इनके घर में पावर का पाइपलाइन लगा हुआ है। जो पत्रकार बैठे हैं, चाहे वो चित्रा त्रिपाठी हो, अंजना ओम कश्यप हो या इस देश का तमाम सवर्ण जातिवादी मनुवादी पत्रकार। इतना ही नहीं, इनके घर में जाति का पाइपलाइन लगा हुआ है। इनका बेटे का काम हो जाता है, इनके रिश्तेदार का इलाज हो जाता है पैरवी से, इनको ट्रेन में पैरवी से रिजर्वेशन से टिकट मिल जाता है। इन जातिवादी मनुवादियों का सारा काम पैरवी से होता है क्योंकि ये सरकार के चाटुकार हैं, इनका जातीय सर्वश्रेष्ठता पर अधिकार है। इसलिए क्या जानने का इस आम आदमी का दर्द। आप सोचिए, कल्पना कीजिए किस तरह से ये सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हो रहा है। सोचिए, एक आदमी के पास ये पत्रकार गया है तब जाके ये रिस्पॉन्स है। इस देश के 90% लोगों से ये पत्रकार बात कर ले। 22 करोड़ जिन बेरोजगारों ने फॉर्म भरा था नौकरी के लिए, उनसे बात कर ले। 5000 रुपए कमाने वाले या 50,000 रुपए कमाने वाले लोगों से जाके बात कर ले कि गैस सिलेंडर का की क्या कीमत है, दाल चावल की क्या कीमत है, आज महंगाई का क्या आलम है, पेट्रोल में आग लगी हुई है, लोग कैसे अपना जीवन काट रहे हैं।
लेकिन नहीं, ये तो सरकार के चाटुकार हैं, सरकार के दलाल हैं, ये जातिवादी हैं, मनुवादी हैं, ब्राह्मणवादी हैं और ये डरपोक लोग हैं। ये पत्रकार नहीं हैं, ये मदारी हैं, ये कंगारू कोर्ट के हैं। ये चाहते हैं कि जैसे ये सोच रहे हैं, जैसे इनका आका सोच रहा है और जैसे इनके आका को सोचने के लिए मजबूर किया जा रहा है, जनता वैसे ही सोचे। और इसीलिए इनको सुप्रीम कोर्ट के chief justice of India Ramana साहब ने कंगारू कोर्ट कहा है। सोचिए, ये वीडियो, इस आदमी का वीडियो इस देश को, जो इस देश की जो मीडिया है ना, उसकी पोल खोलने के लिए काफी है, शर्मसार करने के लिए काफी है। इस देश का एक भी जातिवादी, मनुवादी, ब्राह्मणवादी और चाटुकारिता करने वाले पत्रकारों की औकात नहीं है कि आम जनता के दुख तकलीफ को दिखाए, उनके दर्द को दिखाए, उनकी तकलीफों को दिखाए। और उसकी वजह यह है कि इस देश में जो लोग हाशिए पर हैं, जिनकी तकलीफें हैं, जो गरीब हैं, लाचार हैं, बेबस हैं, जिनको दवाइयां नहीं मिल रही है, ये मुकेश महतो हैं, मुकेश सिंह है। ये पत्रकार देखिए, पत्रकार की नजर कैसे होती है, बारीक होनी चाहिए। इसलिए कहते हैं रवीश कुमार, इसलिए कहते हैं कि पत्रकार वही है जिसकी नजर बारीक हो, जिसकी नजरों में सब कुछ दिखता हो। मुकेश सिंह का ये नजर देखिए, ये भागलपुर के दो बच्चों की तस्वीर है, बाढ़ आने वाला है, वो जल्दी जल्दी ईंट समेट रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि ईंट सब दह जाए। ये है गरीबी, ये है लाचारी, ये है बेबसी। ऐसे परिवारों के जब पत्रकार बनेंगे तब इनको तकलीफें दिखेंगी। सोचिए, क्यों कहते हैं सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कि टीवी और अखबार देश का आंख और कान होता है, जनता का आंख और कान होता है, लेकिन जो आंख मोदियाबिंद, सॉरी मोतियाबिंद से ग्रसित हो, मोतियाबिंद नहीं कहा था, मोती-, मोतियाबिंद बोली है सुप्रिया श्रीनेत ने चित्रा त्रिपाठी को कि ये मोतियाबिंद की शिकार हैं। मोतियाबिंद एक बीमारी होती है आंख में जिससे लोगों को दिखना बंद हो जाता है, कान में ठेंगा पड़ा हो, ऐसे पत्रकार हैं लोग इस देश में और इसलिए डेमोक्रेसी खतरे में है। इस देश की समस्याओं के लिए अगर कोई जिम्मेदार है तो इस देश का पत्रकार, टीवी और अखबार, और वही पोल ये शख्स खोल रहा है। आप सोचिए, कल्पना कर सकते हैं। आगे खबर देखिए, ये देखिए, ये BJP के सांसद हैं दिल्ली से, इनके एक एक शब्द में इतनी गाली गलौज है कि आप कल्पना नहीं कर सकते, लेकिन उसके बाद भी ये सुपरहिट होंगे। लेकिन क्या मजाल है कि टीवी और अखबार इनसे सवाल पूछ ले। तो मैं इसलिए कहता हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujan media है। सोचिए, स्मृति ईरानी के शख्स साथ ये जो शख्स दिख रहा है, ये शख्स प्रतिभा पाटिल को राष्ट्रपत्नी कह चुका है। ये ये स्मृति ईरानी का करीबी शख्स है, नाम है इसका जैन। और जैन साहब जो हैं, इस पर कोई सवाल ही नहीं उठा सकता है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि इस देश की जो दुर्दशा है, इस देश की जो हालत है, इस देश की जो बर्बादी का जो असली कारण है, वो इस देश का पत्रकार है। और इसी वजह से जब तक, सोचिए, किसानों ने पत्रकारों का बॉयकॉट किया, उनका आंदोलन कुछ हद तक सफल हुआ। इस देश में जब तक आप पत्रकारों की औकात तय नहीं करेंगे, उनको सही गलत नहीं बताएंगे, आपकी समस्याओं का समाधान नहीं है। सोचिए, पत्रकारिता में वो दम है, मैं रोज कहता हूं ये लाइन कि मैलकम ने कहा है कि टीवी और अखबार में वो ताकत है जो दोषी को निर्दोष और निर्दोष को दोषी साबित कर दे। राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं कि BJP और आरएसएस का दो कार्यकर्ता आपके घरों में है, एक टीवी और एक अखबार। जो टीवी अखबार आपको दिखा रहा है वो दरअसल खबर नहीं, प्रचार है। सोचिए, 30 दिनों से महाराष्ट्र में मंत्रिमंडल का गठन नहीं हुआ है, कोई बहस, कोई प्राइम टाइम बिल्कुल नहीं। संसद में 2.5 लाख रुपए हर मिनट खर्चा होता है, कोई बहस, कोई अखबार, कुछ नहीं। क्या दिखता है इनको? जी न्यूज की एक खबर पढ़ रहा था, वो कह रहा है कि एक पश्चिम बंगाल के एक मंत्री जिनकी दोस्त के यहाँ जो अभिनेत्री है उनके यहाँ पैसा मिला था भ्रष्टाचार का, सेक्स टॉय ढूंढ रहा है पत्रकार। इस देश में डेमोक्रेसी के खिलाफ अगर कोई है तो इस देश का टीवी और अखबार। इस देश के जितने आंदोलन होते हैं, जहां आम जनता का, गरीबों का, मजदूरों का, दलितों का, पिछड़ों का, आदिवासियों का, ये पत्रकार उसको उपद्रवी, आतंकवादी, भ्रष्टाचारी साबित कर देते हैं। ये, ये पत्रकार, ये टीवी अखबार उन्हीं आंदोलनों को सही कहते हैं जिसमें आरएसएस शामिल होता है या जो आरक्षण के विरोध में हो। सोचिए, आप कल्पना कर सकते हैं ऐसे लोग की जरूरत है। इसलिए मेरी लगातार कोशिश होती है कि मैं आपको मीडिया के हकीकत से रूबरू कराऊं। अब तो मैं कह रहा हूं पिछले 6 सालों से, क्योंकि मैंने उनके अंदर काम किया है। कल सुकेश रंजन सवर्ण समाज से हैं, न्यूज़ 24 के बड़े पत्रकार हैं, उन्होंने कहा है कि कभी-कभी मुझे घिन आती है जबकि मैं खुद पत्रकार हूं और टीवी में नौकरी करता हूं। एक और पत्रकार है न्यूज़ 24 के, ओबीसी कम्युनिटी से आते हैं, मुकेश, कुछ नाम है ऐसे उनका, ग्राउंड रिपोर्ट करते हैं, आप लोग देखते होंगे। उन्होंने कहा है कि कई बार मन करता है कि पत्रकारों के बारे में, मीडिया हाउसेस के बारे में कोई किताब लिख दूं। उनका मुकेश या कुछ नाम है, मुझे नाम नहीं याद आ रहा है।
आप सोचिए, ये हालत है टीवी की। इसका दुक्का S C S T OBC minority के पत्रकार जो हैं उनको साइड किया जा रहा है। सब कुछ जानबूझकर हो रहा है और उसके लिए जिम्मेदार है इस देश का सबसे ज्यादा जिम्मेदार है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। इस देश का मीडिया जातिवादी है, मनुवादी है, ब्राह्मणवादी है, क्योंकि उसमें सवर्णों का कब्जा है और सवर्णों में भी मनुवादी, जातिवादी, ब्राह्मणवादी लोगों के मेंटालिटी का कब्जा है। और इसलिए मैं कह रहा हूं, जब तक इस देश में टीवी अखबार सही नहीं होगा, ये देश सही नहीं होगा, यहाँ की सरकारें अपनी औकात में नहीं रहेंगी, डेमोक्रेसी नहीं आएगी। अमेरिका में 1960 के दशक में यही होता था, गोरे लोगों का टीवी था, अखबार था, जब मन होता था दंगा करा देते थे, जब मन होता था अश्वेतों को जेल में डलवा देते थे। उसके बाद वहां अश्वेत लोगों ने, ब्लैक लोगों ने अपना टीवी अखबार शुरू किया। सोचिए, आज ओपरा विनफ्रे दुनिया के सबसे मशहूर टीवी एंकर हैं। बीबीसी हो, सीएनएन हो, वहां रिजर्वेशन है, ब्लैक लोगों को एंकर बनाना है, रिपोर्टर बनाना है, पत्रकार बनाना है। लेकिन भारत में फिल्म इंडस्ट्री उठा के देख लीजिए, टीवी उठा के देख लीजिए, अखबार उठा के देख लीजिए, दिन भर ये लोग हिंदू मुस्लिम, जातिवाद, प्रोपगेंडा, धार्मिक कर्मकांड को प्रोपगेट करते हैं। ये कांवड़ दिखाएंगे, ये दुर्गा पूजा दिखाएंगे, सरस्वती पूजा दिखाएंगे, ये तमाम ऐसे चीजें दिखाएंगे जिससे लोगों में अंधविश्वास फैले, लेकिन ये विज्ञान नहीं दिखाएंगे, स्कूल कॉलेज की दुर्दशा नहीं दिखाएंगे, हेल्थ सेक्टर में, में, में जो समस्या है उसको नहीं दिखाएंगे, आपके, आपकी दवाई, पढ़ाई लिखाई, रोजगार इनके मुद्दे पर नहीं है, क्योंकि इस, इन सब चीज़ों को दिखाने के लिए सरकार से सवाल पूछना पड़ता है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि जब तक आप टीवी अखबार का बॉयकॉट नहीं करेंगे, अब क्या हुआ है, पहले आप टीवी देखते थे, अखबार पढ़ते थे, अब इन लोगों की वहां व्यूज गिर गया है, अब ये सब के सब यूट्यूब पर आ गए हैं। इन सब लोगों को अनसब्सक्राइब कीजिए और इनसे कहिए, दबाव बनाइए कि सही खबर दिखाओ, हमारे जन सरोकार की खबर दिखाओ। जिस खबर में भय, भूख या भ्रष्टाचार ना हो वो खबर नहीं है, प्रचार है। इस बात को समझने की कोशिश कीजिए। और इस आदमी ने पोल खोल दिया इस पूरे टीवी जगत को। और सोचिए, भारत के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कह रहे हैं कि मीडिया कंगारू कोर्ट लगाता है। कंगारू कोर्ट का मतलब होता है कि सही को गलत और गलत को सही कहना, निर्दोष को फंसाना और दोषियों को बचाना। मैं फिर कह रहा हूं, जो सरकार चल रही है वो इवेंट मैनेजमेंट की सरकार है, जो मीडिया के बल पर चल रही है। भारत में अंबानी का मीडिया है, अडानी का मीडिया है, और जो मीडिया कुछ मालिक स्वतंत्र हैं वो सब जातिवादी हैं, सवर्ण समाज से हैं। जब तक वहां आरक्षण नहीं होगा, डाइवर्सिटी नहीं होगा, भागीदारी नहीं होगी, मीडिया को नहीं बदला जा सकता है। अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।